जब आपको बलगम बहुत ज़्यादा बनता है, जब आपको खांसी बहुत ज़्यादा होती है, जब आपको लगता है कि मुझे एलर्जी टाइप की है, तो आपको काफ़ी सारी समस्याएँ होती हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जानेंगे किस तरह से हम बलगम को यानी कि स्पुटम को और खांसी यानी कफ को किस तरह से ठीक कर सकते हैं, परमानेंटली क्योर कर सकते हैं। सो, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें इस तरह की और हेल्थ से रिलेटेड मेडिकल वीडियोस देखने के लिए।
यदि आप इस तरह ही हेल्थ के बारे में जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें ये चैनल और बेल आइकन दबाएं ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले।
Hello everyone, I am doctor Lokendra DPH BHMS from Gwalior, Madhya Pradesh. आज के इस वीडियो में जो आपको बलगम बन रहा है, जो खांसी आपको हो रही है, उसके इलाज के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले ये समझते हैं खांसी और बलगम में अंतर क्या होता है और ये क्यों होता है। खांसी यानी कफ, खांसी क्यों होता है? जब भी हमारी रेस्पिरेटरी यानी कि जो श्वास नली होती है, जो ट्रैकिया होती है, उस नली में कुछ जाता है, जैसे कुछ दाना चला गया या पानी के कुछ छींटे चले गए, जैसे हम पानी पीते हैं तो श्वास नली में अगर कुछ चला जाए तो हमें खांसी आएगी, क्योंकि वो हमें इरिटेट कर रहा है, हमारी जो ट्रैकिया है उसे इरिटेट कर रहा है, जिससे कि हम उसे बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। आपने देखा होगा जब भी आपको फना लगता है या आप खाना खा रहे होते हैं, आपको अगर ट्रैकिया में कुछ चला जाए, थोड़ा बहुत भी अगर खाने का पार्ट चला जाए तो आपको ज़ोर ज़ोर से खांसी आने लगती है। उसका रीज़न यही होता है कि आपको उसे हमारे बॉडी को बाहर निकालना है। तो जब बाहर निकालेंगे तो खांसी आएगी। इसी तरीके से कोई भी फॉरेन बॉडी अगर म्यूकस है ट्रैकिया के अंदर तब भी हमें खांसी आएगी, क्योंकि हम उसे बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ठीक है, अब बलगम की बात करें, बलगम यानी स्पुटम। तो आप एक चीज़ तो याद रखिएगा कि बलगम को कफ नहीं बोला जाता है, कफ खांसी को कफ बोला जाता है और बलगम को हम स्पुटम कहते हैं। तो जब भी आपको स्पुटम या म्यूकस बन रहा होता है तो आपको काफ़ी सारी समस्याएं हो सकती हैं। पैथोलॉजिकल रीजन हो सकते हैं, फिजियोलॉजिकल रीजन हो सकते हैं। पैथोलॉजिकल रीजन यानी कि कुछ ऐसी बीमारियां जिनकी वजह से आपको समस्या हो सकती है। सबसे पहले हमें ये देखना होता है कि आपके अंदर जो बलगम बन रहा है, फेफड़ों के अंदर जो बलगम बन रहा है या ट्रैकिया के अंदर जो बलगम बन रहा है वो किस कलर का है। हरे कलर का है, पीले कलर का है, सफ़ेद कलर का है या लाल कलर का है। बलगम के ऊपर भी डिपेंड करता है कि ये कौन सी बीमारी से रिलेशन रखता है। तो जिस प्रकार का कफ आ रहा है फिर उसी तरह की रिपोर्ट कराई जाती है, उस प्रकार की उसी से रिलेटेड टेस्ट कराए जाते हैं और उसी से रिलेटेड ट्रीटमेंट चलता है।
अब अगर मान के चलिए किसी मरीज को ब्लड आ रहा है, यानी कि लाल अगर स्पुटम आ रहा है, तो उसको मरीज को मान के चलिए हो सकता है ट्यूबरक्लोसिस हो या हो सकता है कैंसर हो, है ना, इस तरह की कोई प्रॉब्लम हो सकती है जिससे उसके बलगम के साथ में खून आ रहा है, राइट। इसके अलावा मान के चलिए आपके ट्रैकिया के अंदर कोई फॉरेन बॉडी चली जाए। अब इसे थोड़ा सा एक अलग तरीके से समझने की कोशिश कीजिए। जब भी हमारे शरीर के अंदर कहीं भी ब्लड में, ट्रैकिया में, इसोफेगस में कोई नई चीज़ आएगी जो हमारे शरीर के लिए कंपेटिबल नहीं है, जो हमारे शरीर के लिए हार्मफुल है, ऐसी सिचुएशन में शरीर उसे बाहर निकालने की कोशिश करता है। अगर ब्लड में इन्फेक्शन हो जाए तो हमें फीवर आने लगता है, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। अगर ट्रेकिया में कुछ चला जाए तो हमें खांसी आने लगती है। इसोफेगस में चला जाए यानी खाने की नली में चला जाए तो हमें उल्टियाँ, वोमिटिंग होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो इसके जो बलगम हमें बन रहा होता है, जब भी बलगम बनता है तो हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है। इम्यून सिस्टम एक्टिवेट होना यानी कि आपके शरीर में जो रोग प्रतिरोधक क्षमता है वो लड़ने के लिए तैयार हो जाती है। अब ये लड़ेगी तो फिर आप समझिए कि वहाँ पर कूड़ा कचरा भी इकट्ठा होगा। तो जो जैसे मैक्रोफेजेस हैं, लिम्फोसिट्स हैं, मोनोसिट्स हैं, ठीक है, या इसके अलावा टी सेल्स है, वी सेल्स है, न्यूट्रोफिल्स है, इसोनोफिल्स हैं, है ना, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ये इकट्ठी हो जाती हैं। जो पैथोजन आया है, जो बाहर से जो चीज़ आई है या जो म्यूकस वहाँ पर बन रहा है या जो भी इन्फेक्शन वहाँ पर गया है, उसकी वजह से जो म्यूकस बन रहा है उसको ख़त्म करने के लिए हमारे शरीर की जो इम्यून सिस्टम्स होते हैं, जो हमारे ब्लड सेल्स होती हैं, वो उसे ख़त्म करने के लिए जाती हैं, जिसकी वजह से म्यूकस बनना बढ़ जाता है। तो ये म्यूकस बढ़ने का एक रीज़न ये है। तो ये हमारा इम्यून सिस्टम होता है, वो एक्टिवेट होने की वजह से भी कई बार म्यूकस का प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाता है, हम घबरा जाते हैं। जब ये प्रोडक्शन रुकता नहीं है, मान के चलिए एक नॉर्मल व्यक्ति है, अगर उसमें थोड़ा बहुत अगर म्यूकस का प्रोडक्शन हो रहा है तो इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि ये हमारे शरीर के लिए अच्छा है। अगर थोड़ा बहुत बन रहा है तो। अगर प्रोडक्शन ज़्यादा हो रहा है, बार-बार आप उसको बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो फिर आपको दिक्कत होने वाली है। अब जो नॉर्मल व्यक्ति होता है उसमें थोड़ा बहुत बलगम क्यों बनता है, उसका रीज़न ये होता है कि हमारी जो ट्रैकिया है, जो श्वास नली है, उसको मॉइस्चर रखना, उसको गीला रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जब इसे हम गीला रखेंगे तो हमारी सांस जो आती जाती है, जो सांस हम ले रहे हैं, जो सांस हम छोड़ रहे हैं, वो उस गले को, उस ट्रैकिया को डैमेज नहीं करेगा। और अगर मान के चलिए म्यूकस निकलना बंद हो जाए, अगर वहाँ पर मॉइस्चर नहीं हो, तो फिर वहाँ पर समझिएगा कि ड्राई हो जाएगा हमारा जो ट्रैकिया है, वहाँ पर फिर दिक्कतें आना स्टार्ट हो जाएंगी, राइट। तो इसलिए इसे बहुत ही अच्छे तरीके से आ, आप समझें और अगर म्यूकस किसी को ज़्यादा बन रहा है तो ट्रीटमेंट लें। अब इसके कारण क्या-क्या हो सकते हैं? सबसे पहला रीज़न हो सकता है कि मरीज़ को ट्यूबरक्लोसिस यानी टीबी हो सकती है, जिसमें हम एक टेस्ट कराते हैं ए एफ वी, है ना, एसिड फास्ट बेसिलाई, तो उसकी वजह से हम पता लगा सकते हैं उसकी सहायता से कि पेशेंट को ट्यूबरक्लोसिस है या नहीं है, या और भी अदर टेस्ट होते हैं, मॉन्टॉक्स वगैरह टेस्ट होते हैं। इसके अलावा कुछ और बीमारियां जैसे क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस हो सकती है, ब्रोंकस जो होते हैं उनमें स्वेलिंग होना लंबे समय से। इसके अलावा कई ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको निमोनिया होता है तो उसकी वजह से भी म्यूकस कई लोगों को आता है। कैंसर हो सकता है, गले का कैंसर हो सकता है, गले में गठान हो सकती है, जिसकी वजह से क्या होता है कि म्यूकस ज़्यादा बनाती हैं ग्लैंड्स, है ना, या खाने पीने में आपको दिक्कत हो सकती है, निगलने में आपको तकलीफ हो सकती है। इसके अलावा जी ई आर डी की समस्या। अब आप कहेंगे कि जी ई आर डी से और कफ का बलगम बनने का क्या रिलेशन है? जी ई आर डी यानी कि हमारे गले में जो एसिड आ रहा है पेट से, स्टमक से जो एसिड गले तक आ रहा है वो डैमेज करता है, उसकी वजह से वोकल कॉर्ड है, इसोफेगस है, उसमें सूजन हो जाएगी। जब उसमें सूजन होगी तो फिर म्यूकस ज़्यादा बनेगा और उसकी वजह से भी हमें खांसी आ सकती है, उसकी वजह से हमें बलगम बहुत ज़्यादा बन सकता है और हमें इरिटेशन हो सकता है। इसके अलावा एलर्जी होना, अगर किसी को एलर्जीज है, किसी पर्टिकुलर चीज़ से एलर्जी है, किसी को कुछ चीज़ खाने से एलर्जी है तो भी हो सकता है, तब भी बलगम बहुत ज़्यादा बन सकता है। इसके अलावा आपको हो सकता है कि आ, कोई और बीमारी हो, है ना, कोई रिलेटिव्स बीमारी हो, फेफड़ों की कोई बीमारी हो, उसकी वजह से भी बलगम आपको परेशान कर सकता है। ट्रीटमेंट क्या करें, घर पर रहकर हम क्या करें, कैसे हम पता करें और कैसे हम बचें? तो काफ़ी सारे टेस्ट होते हैं, एक्सरे टेस्ट होते हैं, एलर्जीज टेस्ट होते हैं, आप ट्यूबरक्लोसिस का टेस्ट करा सकते हैं जिससे हमें पता लगे, है ना, फूड एलर्जी टेस्ट करा सकते हैं आप, है ना। ये इन टेस्टों से हम पता लगा सकते हैं कि हमें कौन सी प्रॉब्लम है, क्या है क्या नहीं है। इसके अलावा जो प्रिवेंशन की बात करें तो आप हल्दी ले सकते हैं, जैसे आप पानी ले रहे हैं गुनगुना तो उसमें थोड़ी बहुत हल्दी डाल लीजिएगा, गुनगुने पानी के भाप ले सकते हैं, स्टीमिंग कर सकते हैं। इसके अलावा अदरक का सेवन थोड़ा बढ़ा सकते हैं। अदरक का सेवन जो जिनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है, जिनको बहुत ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो बलगम इनको बार बार बनता रहता है, तो अदरक का सेवन थोड़ा बढ़ा सकते हैं। हल्दी भी आप थोड़ी सी उसमें गुनगुने पानी में ले सकते हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स को थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, डेयरी प्रोडक्ट्स से हल्के हल्के बलगम बनती रहती है, तो डेयरी प्रोडक्ट्स को थोड़ा कम करें, फ्राइड चीज़ें कम खाएं, ऑयल ऑयली चीज़ें कम लें, ठीक है, फ्राइड चीज़ों से थोड़ा दूर रहें, अवॉइड करें, जिससे कि आपकी जो बलगम बन रही है उसे आपको राहत मिले और जो जी ई आर डी की वजह से है उससे उसमें भी आपको आराम मिलेगा अगर आप फ्राइड चीज़ें कम खाएंगे तो।
तो कई बार पता ही नहीं लगता है जी ई आर डी की वजह से प्रॉब्लम होती है और हम ट्रीटमेंट एलर्जी का करा रहे होते हैं, है ना। तो इस चीज़ का थोड़ा हमें ध्यान रखना होगा। ट्रीटमेंट की बात करें, अगर हम बलगम बन रहा है मरीज को, खांसी हो रही है, तो ऐसी सिचुएशन में ओल्ड एज में अगर हम बात करें, ओल्ड सिटीजन से जिनकी उम्र पचास साठ साल से ऊपर है, तो ऐसी सिचुएशन में हम दो तीन मेडिसिन ले सकते हैं और दोनों तीनों मेडिसिन से हम पेशेंट को ठीक कर सकते हैं। सबसे पहली मेडिसिन है अमोनियम कार्ब। अमोनियम कार्ब एक ऐसी मेडिसिन है जो 30 पोटेंसी में हम ले सकते हैं। 30 पोटेंसी में दिन में तीन बार, सुबह दोपहर एंड शाम को चार चार ड्रॉप्स आप दे सकते हैं जिनको खांसी हो रही है, बलगम हो रही है। रात में तीन बजे के बाद उनको खांसी होती है या फिर सोने के बाद उनको खांसी होती है, बलगम आता है, तो ये मेडिसिन बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन है। इसके साथ में काली विच ले सकते हैं, काली वाइक्रोम जिसे हम बोलते हैं, 200 पोटेंसी में दिन में तीन बार, सुबह सुबह दोपहर शाम को चार चार ड्रॉप्स आप ले सकते हैं। इससे भी आपके बलगम जो बन रहा है, खांसी जो हो रही है, उसमें आपको आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। बच्चों की बात करें तो बच्चों में तीन चार मेडिसिन ले सकते हैं। सबसे पहली है कैमोमिला है, कैमोमिला थर्टी, साइक्लोमैन थर्टी और नाइट्रिक एसिडिकम थर्टी। ये तीनों मेडिसिन को आप मिक्स करके दो दो ड्रॉप्स दिन में चार बार, सुबह दोपहर एंड शाम को सोते समय आप दे सकते हैं। बच्चों को बहुत जल्दी रिलीफ मिलेगा। थर्टी पोटेंसी में आपको लेकिन ये लेनी होंगी। जिनको बच्चों को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है रात में, रात में बहुत ज़्यादा खांसी आती है, बलगम आती है, घड़घड़ जैसी आवाज़ आती है सीने से, सांस लेने में तकलीफ होती है, ऐसे बच्चों में इन तीनों मेडिसिन को हम मिक्स करके दे सकते हैं, एक कॉम्बिनेशन बना करके दे सकते हैं, जिससे कि उस मरीज को, उस बच्चे को जल्दी रिलीफ मिले। एक खासियत है कि इस बच्चे को रात में अगर दिक्कत होगी तो उसकी नींद नहीं टूटेगी, बच्चा बहुत खांसेगा, बहुत बच्चा बहुत ज़्यादा इरिटेट होगा, रोएगा, चिड़चिड़ाएगा, लेकिन बच्चा, बच्चे की नींद नहीं टूटेगी। इस बात की आपको ध्यान रखना है, ये खासियत है। इस, अगर ऐसी कंडीशन है तो हम ऐसे बच्चे को ये दवाइयाँ दे सकते हैं। एडल्ट्स की बात करें तो एडल्ट्स में सबसे पहली मेडिसिन है आ, काले बिच, काली बाइक्रो मेडिसिन बहुत ही अच्छी मेडिसिन है, सुपर मेडिसिन है। इसके अलावा काली विच जो मेडिसिन है 200 पोटेंसी में चार चार पाँच पाँच ड्रॉप्स दिन में तीन बार सुबह दोपहर शाम को ले सकते हैं। इसके अलावा एक मेडिसिन और है जो ब्रांड अलग है लेकिन बायो कॉम्बिनेशन का बहुत अच्छा है, कॉफ एड। कॉफ एड आप 10 एम एल दिन में दो बार ले सकते हैं, सुबह एंड शाम को। जिनको ज़्यादा खांसी है, जिनको ज़्यादा बलगम है, वो दिन में तीन बार ले सकते हैं, दोपहर दोपहर सुबह दोपहर एंड शाम को ले सकते हैं। इससे आपकी जो परेशानियां हैं वो परेशानियां आप ठीक कर सकते हैं मरीज़ को देख करके, और मरीज़ को जो प्रॉब्लम्स है उससे आप मरीज़ को छुटकारा दिला सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें कोई और मेडिसिन के बारे में तो सस्टिस्टिन करके एक ब्रांड आता है, उसे भी आप ले सकते हैं, वो भी बहुत अच्छा कफ सिरप है, बहुत अच्छे तरीके से उसके रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं। आई होप कि वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इस तरह की और हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।